व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से एक नया वीडियोस में। और इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन के अंदर अपना अकाउंट कैसे बनाया जाता है। अगर दोस्तों आप फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हो, फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से अपना प्रोडक्ट परचेस करना चाहते हो, कोई भी सामान वहाँ से खरीदना चाहते हो, तो सबसे पहले दोस्तों आपको उस एप्लीकेशन के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो वही आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन के अंदर अपना अकाउंट कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना और जानना चाहते हो तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरे फुल प्रोसेस के साथ बताने वाला हूँ फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में नया अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों बिना देर के आज के इस वीडियो को यहाँ से करते हैं स्टार्ट। बट इससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe पर नए हो और आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को अलाउ ज़रूर से कर लेना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी के लिए इसी तरह के यूजफुल वीडियोस लाता रहता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को हम यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो गाइस फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। और जैसे दोस्तों आप फर्स्ट बार इस एप्लीकेशन को आप ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर इस एप्लीकेशन का होम पेज आ चुका है। लेकिन दोस्तों अभी जो आपका अकाउंट है यहाँ पर क्रिएट नहीं हुआ है, यहाँ से आपको क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखना, यहाँ पर नीचे में आपको अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, ऊपर के साइड में यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ से सिंपली आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ से वेरीफाई कर लेना है, यानी कि आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ से वेरीफाई करना है। और उसके बाद आपको नीचे में यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए फटाफट से मैं यहाँ पर इस प्रोसेस को कंप्लीट करता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे में यूज़ ईमेल आईडी, यहाँ से आप ईमेल आईडी का भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए यहाँ से मैं नंबर से वेरीफाई कर लेता हूँ। अगर आप यहाँ से ईमेल आईडी से करना चाहते हो तो आप यहाँ से ईमेल आईडी से भी कर सकते हो। तो यहाँ पर फिलहाल अपना नंबर यहाँ से ऐड कर देता हूँ। और जैसे दोस्तों आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर के साइड में आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ से देखने को मिल जाएगा। जिस नंबर से आपने वेरीफाई किया है वो नंबर आप यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद यहाँ से जो आपका अकाउंट है अब यहाँ से ये क्रिएट हो चुका है। लेकिन दोस्तों अभी जो है आपके फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में आपका नेम, एड्रेस वगैरह यहाँ से फिलअप नहीं हुआ है, आपको फिलअप करना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर फिर से क्लिक करना है। जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएंगे। और यहाँ पर नीचे में दोस्तों आपको अकाउंट सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा होगा और इसी के नीचे आपको यहाँ पर एडिट प्रोफाइल का भी ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। और जिस दोस्तों आप यहाँ पर एडिट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लोगे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके के इंटरफेस आ जाएंगे। अब यहाँ से दोस्तों आप अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, यहाँ से आप अपना ईमेल एड्रेस, सारा चीज़ आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर ये पीस आ चुका है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ से अपना फर्स्ट नेम इंटर कर देना है। इससे पहले आपको यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है कि आप मेल हो या फीमेल हो। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम इंटर करना है, लास्ट नेम यहाँ से इंटर कर देना है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है।
आपका यहाँ से फर्स्ट और लास्ट नेम यहाँ से ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा और उसके बाद आप यहाँ से अपना ईमेल वेरीफाई कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ से फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट करके इस एप्लीकेशन का आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो और बहुत ही आसान तरीके से आप यहाँ से ऑनलाइन किसी भी प्रोडक्ट को यहाँ से परचेज भी कर सकते हो। तो I hope कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी और दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सीख चुके होंगे कि फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन के अंदर अपना न्यू अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते कुछ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए। Good bye.